राम राम सभी को। आज हम इस वीडियो के माध्यम से दीपक जलाने के पांच नियमों के बारे में बात करेंगे। पूजा करते समय दीपक का बुझ जाना क्यों माना जाता है अशुभ? दीपक जलाने को ज्ञान और रोशनी का प्रतीक माना गया है। दीपक से सकारात्मक ऊर्जा आती है, अंधकार दूर होता है, दरिद्रता दूर होती है। पूजा करते समय दीपक जलाना अनिवार्य होता है। दीपक का बुझने का संकेत है कि व्यक्ति सच्चे मन से पूजा नहीं कर रहा है। पूजा करते समय या बीच में दीपक बुझ जाए तो देवी देवता के नाराज होने का संकेत होता है। दीपक का मुंह पूर्व दिशा की ओर रखना चाहिए। ऐसा करने से घर में शुभ होता है और Lakshmi का वास होता है। अगर आप 40 दिन तक सरसों के तेल का दीपक जलाते हैं तो व्यक्ति को धन लाभ होता है और गरीबी दरिद्रता दूर हो जाती है।